Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी यूट्यूब वीडियोस में वाटरमार्क को कैसे लगा सकते हैं। वाटरमार्क में चाहे तो आप कोई भी इमेज लगा सकते हैं या फिर अपने चैनल का लोगो भी लगा सकते हैं। जैसे कि आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा, मेरी वीडियोस में बॉटम राइट कॉर्नर में देखिए, वहाँ पे एक सब्सक्राइब बटन आपको दिख रहा होगा। तो मैंने सब्सक्राइब बटन लगाया हुआ है अपनी वीडियो में एज ए वाटरमार्क। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ कि आप अपनी वीडियोस में सब्सक्राइब बटन को एज ए वाटरमार्क कैसे लगा सकते हो। सब्सक्राइब बटन लगाने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जब कोई भी आपकी वीडियोस वॉच करता है, अगर उसको आपकी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो वो सब्सक्राइब बटन पे जैसे ही क्लिक करेगा तो वो आपके चैनल को डायरेक्ट सब्सक्राइब कर देगा। उसे कहीं आपके किसी भी नाम पे क्लिक करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे आपके सब्सक्राइबर को इंक्रीज़ होने में काफ़ी हेल्प मिलती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको अच्छे से समझाया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर, आप देख सकते हैं। अब इसमें हमें सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है अपने फ़ोन में, ठीक है। और इसमें हमें न्यू टैब लेना है। ये यहाँ पे डायरेक्ट आप ईमेल एड्रेस डाल सकते हैं, W W W dot YouTube dot com, enter कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इसमें आपको इस वाले आइकन जो ये दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको साइन इन पे क्लिक करना है और अपने जीमेल अकाउंट से या जो आप जिस नाम से, जिस ईमेल आईडी से आपने अपना चैनल बनाया हुआ है उससे आपको यहाँ पे साइन इन कर लेना है। मैं जल्दी से यहाँ पे साइन इन कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे अपने अकाउंट से साइन इन कर लिया है। उसके बाद आपको ये जो एरो दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ से डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने ये डेस्कटॉप साइट खुल जाएगी, जैसे आपके लैपटॉप या कंप्यूटर पे दिखाई देती है। तो अगर आप इसको कंप्यूटर से करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको ये डेस्कटॉप साइट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी ही वो डेस्कटॉप साइट होती है। तो आप अगर कंप्यूटर से इस चीज़ को करना चाहते हैं तो आप इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे आपको ये जो ऊपर आपको ये आइकन दिख रहा है इसके ऊपर हमें इसके ऊपर हमें क्लिक करना है और इसके बाद हमें यहाँ से your channel पे क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सामने ये कुछ ऐसी स्क्रीन ओपन हो जाएगी, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हमें यहाँ पे ये जो कस्टमाइज चैनल वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद हमें यहाँ पे कंटिन्यू टू स्टूडियो पे क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सामने एक नई स्क्रीन ओपन हो जाएगी। ये स्क्रीन हमारे सामने ओपन हो गई है, देख सकते हैं आप यहाँ पे। यहाँ पे आपको ये लेआउट, branding और बेसिक इन्फो, ये तीन ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। तो हमको यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, branding पे। उसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे आपको प्रोफाइल पिक्चर, बैनर इमेज और वीडियो वाटरमार्क, तीनों ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। हमें यहाँ पे वीडियो में वाटरमार्क लगाना है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ऑलरेडी सब्सक्राइब बटन लगाया हुआ है। ठीक है, तो हम यहाँ से मैं इसको चेंज रिमूव करके और आपको दोबारा से इसे लगा के दिखाऊंगा। तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक सब्सक्राइब बटन को आप गूगल से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ। हमें यहाँ पे इस टैब पे क्लिक करना है और यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमें टाइप करना है W W W dot Google dot com, उसके बाद एंटर कर देना है और यहाँ पे हमें लिखना है सब्सक्राइबर बटन, या आप डायरेक्ट लिख सकते हैं सब्सक्राइब सब्सक्राइबर पीएनजी इमेज, और हमें एंटर कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे इमेजेस वाले पे क्लिक कर देना है और यहाँ से हमें एक पीएनजी लोगो यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। जैसे मैं यहाँ से कोई भी ये वाला जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया, इस पर लिखा भी आ रहा है, तो इसको यहाँ से राइट क्लिक करके और ये डाउनलोड इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ये हमारे फ़ोन में डाउनलोड हो गया है। उसके बाद हमें इस टैब को बंद कर देना है और वापस अपने इसी टैब पे चले जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एंड ऑफ वीडियो में लगाना चाहते हो, वीडियो के एंड में लगाना चाहते हो या कस्टम स्टार्ट टाइम, इसमें आप अपनी तरह अपनी तरफ से टाइम सेट कर सकते हो कि आपको किस टाइम से लगाना है। उसके बाद एंटायर वीडियो में लगाना चाहते हो ये आपकी पूरी वीडियो में दिखाई देगा। यहाँ से आप इसे चेंज कर सकते हो और यहाँ से इसे रिमूव कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये आप देख सकते हैं यहाँ से रिमूव हो गया है। तो जब आप एक नया चैनल बनाते हैं तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप एक एम बी से ज़्यादा की फ़ाइल नहीं लगा सकते इस पर। तो आपके जो फाइल का साइज़ है वो एक एम बी से कम होना चाहिए। अब हमें यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सब्सक्राइब का बटन है, इस पर क्लिक कर देना है जो हमने अभी डाउनलोड की है।
उसके बाद आप देख सकते हैं ये पूरी कोई ऐसी स्क्रीन हमारे सामने आ गई है। देख सकते हैं यहाँ पे डन का ऑप्शन आ रहा है, इस डन वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। ठीक है, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लग चुका है ये। ठीक है, इस तरीके से आप इसे लगा सकते हैं और यहाँ से आपको इसे पब्लिश पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से ये सेव हो जाएगा। जैसे ही पब्लिश पे आप क्लिक करेंगे, थोड़ा सा प्रोसेस लेता है ये। ये हो गया है, यहाँ पे आ गया है गो टू चैनल। पब्लिश पे जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो वो आपकी वीडियोस में ये वाटरमार्क यहाँ पे दिखाई देने लग जाएगा। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियोस में सब्सक्राइब बटन को एज ए वाटरमार्क यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.